नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल कवर्मेंट जापर्पिशन पर दोस्तों आज मैं थोड़ा सा आपका एक इन्फॉर्मिशन देना चाहूँगा आपका जो वीडियो है वो आपको बारा से एक बज़े की बीच में हमारी साइट पर अपलोड कर दिया जाएगा आप वहार से जाके उसको देख सकते हैं तो दोस्तों और अब हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने करेंटर फेस के बारे में तो आज जो है 18 जून है तो आज हम दोस्तों दिसकर्श करेंगे 18 जून 2018 की कुछ इंपॉर्डेंट जीके पॉइंस तो दोस्तों ज्यादा समय आपका नहीं लेती भी चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो सेसन तो दोस्तों अभी आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वा है हाली में किस मंत्राले ने सभी विश्व विद्याले को प्रतिवर्स दिछांत समारो आयोजित करने का आदेश दिया है तो दोस्तों अभी हाली में HRD मंत्राले ने यानि की आपसर नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है तो जो HRD मंत्राले है जिसे हम बोलते है Human Resource and Development Ministry या भुहंदी में अगर बोलें तो कह सकते हैं मानुस संसाधरियों विकास मंत्राले तो इसने अभी हाली में आदेश दिया है कि अब से सभी विश्विद्याले को प्रतिवर्स दिछांत समरो आयोजीत करना होगा ऐसा आदेश HRD मंत्राले के द्वारा भी हाली में दिया गया है तो next question हमारा है खाली में किस राज ने e-cigret पर प्रतिबंध लगाया है तो दोस्तों अभी हाली में तमिल नाडु ने e-cigret पर प्रतिबंध लगाया है यानि कि option number 4 आपका यहाँ पर सही answer हो जाएगा अभी हाली में तमिल नाडु ने e-cigret पर प्रतिबंध लगाया है ठ दोस्तों जो e-cigarette होती है, यह cigarette की तरह होती है, यह electronic cigarette आप बोल सकते हैं, इसमें एक cell होती है, और जो nicotine होता है, वो आपका liquid format में होता है, और उस cell के दोरा यह cigarette operate होती है, और उसी के दोरा इसमें भाब बनता है, जिससे आप cigarette के रूप में यूज करते हैं, और उसका सेवन क अगी ठी होगी तो इसीलिए भी हाली में तमिल नाडव जो फिक्राव में पर्वत रिदिबंद लगाया हि ठीके दोस्तों अब दोस्तों एक कुछ चोंशन की यहां पर बात की गई है तो तमिल नाडव एमिप थोड़ासा जानकारी लेना चाहिए तो दोसों जो तमिल लाडव है इसकी जो राजधानी है वो है चन्नई आ जो तमिल लाडव के सम leaving CEO है तो वो है के पलाणी स्वामी और जो तमिल लाडव के governor है तो वो है बन्वाली लाल पुरो एथ तो यह कुछ तमिल लाडव से समधित भी जानकारी आपके लिए मातपोर है आपको एक्जाम के point of view से आवस्यक है तो बढ़ते हैं अगले question के तरफ दोस्तों जो यहाँ पर next question हमारा है question number 3 वह है हाली में किसने घोसरा की है कि केंद्री विश्विद्यालेव में PhD से सीधे सिच्छक भरती होगी तो यह भी important question है तो दोस्तों अभी हाली में प्रकास जावेडकर के द्वारा यह घोसरा की गई है यानि कि option number 3 आपका यहाँ पर सही हो जाएगा जो प्रकास जावेडकर है इन्होंने यह घोसरा की है कि 2021 से जो भी केंद्री विश्विद्याले होंगे उसमें जो भी assistant professor की जो भरतियां होंगी वो direct सीधे PhD के द्वारा होंगी यानि कि अभी तक net अनिवारत है इसके लिए लेकिन अब क्या किया गया है कि अब 2021 से जो भरतियां होंगी assistant professor की तो उसमें आपको PhD अनिवारत होगा की सुरुवात की है सेवा की है हाँ पर थोड़ा चा question में tapping mistake है तो इसको आप mind मत करिएगा तो हाली में किस company ने भुक्तान आधारित UPI सेवा की सुरुवात की है तो दोस्तों इस सेवा की जो सुरुवात है तो वो अभी हाली में आपकी चिर परचित WhatsApp के दोरे की गई है यानि कि option number 2 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है ठीके दोस्तों तो जो यह WhatsApp है इसने खाली में इस सेवा की शुरुवात की है और इसके अंतरगत जब आप WhatsApp को update करेंगे updated version पर यह सुविधा उपलब्द है तो आपको 5000 रुपे तक का भुकतान इसके दोरा आप कर पाएंगे ठीके आप जब WhatsApp को update करेंगे ठीके दोस्तों तो यहाँ पर बात की गई है WhatsApp की तो थोड़ा सा WhatsApp की बारे भी जान लेते हैं तो जो WhatsApp है दोस्तों इसकी जो सुरुवात है यह 2009 में जान कॉम और यह क्या होता है एक्टन दो जो लोग थे उनके दोरा इसकी सुरुवात की गई थी किसके दोरा 2009 में इसकी सुरुवात की गई थी जान कॉम के दोरा और बैन एक्टन ने मिलकर इसकी स्थापना की थी ठीक है और उसके बाद फरवरी 2014 में फेस्बुक ने इसे 19.3 बिलियन अमेरिकी डालर से खरीद लिया था यानि कि 2014 में वाटसप को फेस्बुक ने 19.3 बिलियन डालर के साथ इसको खरीद लिया था ठीक है तो दोस्तों इस समय जो CEO है इसके यानि कि वाटसप के जो इस समय बोजगता जो Chief Executive Officer है तो वो है जान काम और दोस्तों इसका जो मुख्याले है तो वो है कैलिफोर्निया और दोस्तों आभी हमने यहाँ पर बात की UPI की तो इसका फुल फार्म भी हमारे एक्जाम के पॉइंट अब यू से इंपार्डेंट है तो यह भी हमें जान देना चाहिए तो दोस्तों जो UPI है इसका जो फुल फार्म होता है वो होता है Unified Payment Interface क्या होता है UPI का जो फुल फार्म होता है UPI तो इसका जो फुल फार्म होता है वो होता है Unified Payment Interface तो नेक्स्ट जो हमारे जनजाती संग्रहले के निर्माण का नेड़े लिया गया है तो यह जो नेड़े है यह नई दिल्ली में लिया गया है यानि कि यहाँ पर आपका आपसर नंबर 2 सही आंसर हो जाता है ठीके दोस्तों तो जो इस समय राश्टी जनजाती मंत्री हैं तो वो है स्री जुएल ओरम ठीके दोस्तों तो जब चुकी बात की कि यहाँ पर राश्टी जनजाती संग्रहले की तो राश्टी एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है कि राश्टी जनजाती समय मंत्री कौन है तो दोसो जो राष्टी जंजाती मंत्री है इसे में तो वो हैं स्री जुएल ओरम ठीक है तो इसका अब बात कर लेते हैं कि यह जो संग्रहाले है इसका मैं उद्देश ही क्या है तो दोसो ये जो संग्रहाले है इसका जो उद्देश है जो वनों में जो जनजातिया रहती है यानि कि जो निवास करती है तो उनकी विरासत को इसके दोरा प्रदरसित किया जाएगा ये इसका उद्देश ही रहेगा इसका जो थीम रहेगा इस राश्टी जनजाती संग्रहा तो दोस्थो जो अभी हाली में अतुलिय भारत विपसाइट है यह जो launch की गई है तो यह launch की गई है श्री जेके ilphans के दोरा यन्यकी option number 3 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है तो जो जेके ilphans है श्री जेके ilphans यह वर्तमान में परेटन राजमंत्री है तो जेके अलफांस कौन है ये भी question important है आपके exam के point of view से तो दोस्तों जो जेके के योग है उनको इसमें represent किया जाएगा ठीक है तो next point है हमारा question number 7 तो वह हाली में किस company ने जल्द ही e-commerce company launch करने की गोसरा की है तो दोस्तों ये जो गोसरा है तो ये अभी हाली में e-reliance के द्वारा की गई है यानि कि option number 1 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है तो दोस्तों अब Flipkart, Snapdeal इसे हम क्या करते हैं online shopping करते हैं तो यही सारी जो companies तरह की companies होती है वही e-commerce company का है लाती है ठीक है next question हमारा है हाली में किस राज में 24 x 7 mobile सेवा सुरू की गई है तो दोस्तों यह भी काफी important question है तो अभी हाली में त्रिपूरा में किस राज में 24 x 7 mobile सेवा सुरू की गई है ठीक है किस राज़ में सेवा सुरू की गई है तो अभी हाली में ये जो मोबाइल सेवा है ये त्रिपुरा में सुरू की गई है यानि कि option number 2 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है ठीक है तो दूसरों ये जो सेवा है ये GPS-based सेवा होगी और इसमें आपको क्या होगा कि आपको ये इसका जो में उद्देश रहेगा ये में फोकस रहेगा वो महिलाओं की security के परपर से इसे वाकिश सुरुवात की गई है में फोकस इसका महिलाओं की security है और उसके परपर से इसे वाकिश सुरुवात की गई है इसके दोरह आप 24 x 7 24 घंटे आप मोबाइल से कभी भी अगर किसी को कोई दिक्कत है कोई समस्या है तो आप मोबाइल फोन से आप संपर्क कर सकते हैं और GPS सिस्टम के तहत वो उस लोकेशन तक आपको पुलिस की पहुँच मिलेगी और वहाँ पर आपको सेवा प्रदान की जा तो राजधानी है तो वो है अगरतला और जो त्रिपुरा के वर्तमान में सीयम है वो है विपलो देओ ठीक है तथा जो गवर्नर है त्रिपुरा के इसमें तो वो है तथागत राए ठीक है नेक्स्ट पॉइंट हमारा है question number 9 वो है हाली में नीधि आयोग की गवर्निंग का द्वारा की गई यानि कि option number 1 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है ठीक है और इसकी जो बैठाक की आयोजन है यह आपका राष्टपनी भवन में किया गया ठीक है अब दोस्तों बात की गई यहाँ पर नीधि आयोग की तो नीधि आयोग जो है इसके जो कुछ important question इससे समादि भी बन जाते हैं तो दोस्तों जो नीधि आयोग है सबसे पहरे तो हम जान लेते हैं इसकी स्थापना तो दोस्तों जो नीधि आयोग है इसकी स्थापना एक जनवरी 2015 में की गई थी कब की गई थी एक जनवरी 2015 में नीधि आयोग की स्थापना की गई ठीक है और दोस्तों जो question और एक important question है इससे सम्मन्दित जो सबसेद एक्जाम के लिए महत्पूर्ण है तो वो है नीदी आयोक के CEO वरतमान में कौन है तो दोस्तों जो नीदी आयोक के Chief Executive Officer यानि की CEO है वरतमान में तो वो है अमिताफ कांथ तो इस तरह से ये question हमारा complete हो जाता है नेक्स question हमारा है यानि की आज के इस GK Season का अंतिम question तो वो है हाली में किस देश ने अधिक बिदेशी स्रमिकों को अनुमत दिने का नेड़ा लिया है तो दोस्तों अभी हाली में जापान ने अधिक बिदेशी स्रमिकों को अनुमर देने का निर्ड़े लिया है तो दूस्तों इसका रीजन क्या है ये भी जानना हमारे लिए ज़रूरी है ऐसा क्यों किया है जापान ने तो जापान जो है उसमें जो युवा शक्ति है यानि कि युवा लोगों की संख्या कम है वहां की जो जादा तर जनसंख्या है वो 40 से 50 एज में पहुंच चुकी है और ऐसी इस्तित में उसे युवा कुछ ऐसी फर्म है ऐसी कमपनिया है जिसमें युवा लोगों की आउ सकता है तो जिसकी वज़े से जापान के दोरा ऐसा किया गया है और जापान ने विदेशी स्रमकों का अनुमत देने का निर्ड़े लिया है इसके अंतरगत विजा में छूट दी गई है, तक आप आसानी से विजा में छूट पाकर आप जापान में एंटर कर सके और वहां पर स्रम्कों की शंख्या में एजापा कर सकें, ठीके, आप दूसरों यहां पर बात किलेते हैं जापान की, तो जो जापान वरत्मान है इसकी जो राजधानी है वह है टोक्यो और जो जापान की पीम है इसमें तो वह है शिंजो अबे और जो जापान की कर्णिसी है वरत्मान में तो येन तो दोस्थो ये थी कुछ important question आज की current affairs आनि कि 18 जून 2018 की important current affairs उमीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो इससे like जुरू करिए और दोस्तों मैं आपसे request भी करता हूं कि अपने दोस्तों के शाब दी Share करिए ताकि इसी तरह के वीडियोज हम आपको प्रोवाइड करते रहे हमें भी प्रोष्टाहन मिलता रहे और दोस्तों आज का आपका हिंदी जो समान हिंदी का टैन है उसका जो वीडियो है वो आपको बारा से एक बज़े के बीच अप्लोड कर दिया जाएगा तो मिलते हैं दुस्तों नए वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्स पो वाचिंग